dalda vanaspati इतना शुद्ध 40 वर्षों से ममता की कसौटी पर खरा।
दोस्तों, ये बात है साल 1931 की, जब डच के ट्रेडर्स भारत आना शुरू कर दिए थे और उन्होंने भारत में हाइड्रोजनेटेड ऑयल इंट्रोड्यूस किया, जिसे हम vanaspati ghee के नाम से भी जानते हैं। जब ट्रेडर्स यहाँ पे आए तो उन्होंने कुछ ऑब्जर्व किया कि भारत एक बहुत गरीब देश है, क्योंकि उस समय तक अंग्रेज भारत को बहुत ज्यादा लूट चुके थे। तो दोस्तों, यहाँ पे भारत में लोगों के पास बहुत कम पैसे हुआ करते थे देसी घी खाने के लिए, और ज्यादातर India का जो पॉपुलेशन था वो देसी घी नहीं अफोर्ड कर सकता था। तो यहाँ पे उन्होंने सोचा कि एक बहुत बड़ा गैप है और यहाँ पे लोगों को देसी घी का हम एक अल्टरनेटिव vanaspati ghee दे सकते हैं। तो अब उस समय vanaspati ghee का सबसे ज्यादा काम लेवर ब्रदर्स इंग्लैंड में कर रहे थे। लेवर ब्रदर्स को आज के डेट में हम यूनिलीवर के नाम से जानते हैं और ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है। जब ये India में ऑपरेट करती है तो इसे हम हिंदुस्तान यूनिलीवर के नाम से जानते हैं। India में आज कई हजार प्रोडक्ट हिंदुस्तान यूनिलीवर के आपके और हमारे घरों में बहुत ज्यादा यूज हुआ करते हैं। तो इन्होंने अपना collaboration किया लेवर ब्रदर्स के साथ और 1932 के बाद एक फैक्ट्री लगाई गई मुंबई के सेवरी जिले में। सेवरी को आज के डेट में हम ग्रेटर मुंबई के नाम से भी जाना करते हैं। वहां पे एक पूरी vanaspati ghee की एक फैक्ट्री लगाई गई जहां पे प्रोडक्शन करना शुरू किया जा चुका था और 1937 तक पूरा प्रोडक्शन का हाउस बनके तैयार हो गया और सब कुछ शुरू हो चुका था। तो अब इनको नाम सोचना था यहाँ पे। तो दोस्तों, जो डच की कंपनी थी उसका नाम था डाडा और यहाँ पे लेवर ब्रदर्स इसके लिए काम कर रहे थे। तो डाडा के बीच में एक एल नाम का शब्द जोड़ दिया गया तो इसका नाम बन गया dalda. तो यहाँ पे ये डाडा और लेवर ब्रदर्स के साथ मिलकर बनाई जाने वाली एक vanaspati ghee भारत में शुरू होने वाली थी। लेकिन दोस्तों, उसी समय कंपनी को कुछ और चीजें रियलाइज हुई कि प्रोडक्शन इनका तैयार है, नाम तैयार है, लेकिन भारत में एक बड़ा परसेप्शन है कि लोग मानते हैं vanaspati ghee लोगों के हेल्थ के लिए उतना सेफ नहीं है। तो अब यहाँ पे कंपनी को कुछ ऐसा काम करना था जिससे कि लोगों को यह समझ में आए कि vanaspati ghee देसी घी का एक अल्टरनेटिव है सस्ते में। तो यहाँ पे कंपनी ने एक एड एजेंसी को हायर किया जिसका नाम था लिंटास। दोस्तों, ये बहुत बड़ी एड एजेंसी है आज भी। तो अब लिंटास को एक काम दिया गया कि आप जाइए और मार्केट में एक परसेप्शन क्रिएट करिए कि vanaspati ghee एक बेस्ट अल्टरनेटिव है देसी घी का, जिसमें भारत में लोग कुछ भी डीप फ्राई करके, पूड़ियां तल के या जो भी लोग बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। दोस्तों, लिंटास ने भारत पे एक डिटेल सर्वे किया और उसके बाद इन्होंने एक वीडियो एड रिलीज किया India के मार्केट में। वो वीडियो एड कुछ ऐसा था कि एक पूरी फैमिली थी, तीन जनरेशन उस फैमिली में दिखाई गई थी, दादी माँ, माँ और उनकी बेटी। अब वो पूड़ियां तल रही थी यहाँ पे dalda ghee में और पूरा एक परिवार बैठ के डाइनिंग टेबल पे खाना खा रहा था और एक खुशहाल भारतीय परिवार को इस एडवर्टीजमेंट में दिखाया गया। इस एड ने भारत का बहुत ज्यादा मूड चेंज कर दिया दोस्तों, क्योंकि लोग भी चाहते थे कि हमारा परिवार खुशहाल रहे और उसमें dalda दिखाया जा रहा था, तो लोगों के माइंड में एक परसेप्शन क्रिएट होने लगा। अब इसके बाद जितने भी मूवी हॉल होते थे उसमें मूवीज के पहले वो एड दिखाया जाने लगा, इंटरवल्स में वो एड दिखाया जाने लगा। जितने न्यूज़पेपर भारत में आते थे उसमें भी dalda के एडवर्टीजमेंट आने लगे, कुछ प्रिंट एड्स चलने लगे। अब यहाँ पे इन्होंने कुछ वर्ड डिलीशियस, टेस्टी ये सब कुछ यूज करना चालू किया। साथ ही उन्होंने कुछ और प्रिंटेड एड्स लगाए जिसमें कि एक माँ अपने बेटे के साथ है। तो दोस्तों माँ और बेटे का रिलेशन जो होता है वो दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे पवित्र रिलेशन माना जाता, जाता है। तो माँ हमेशा अपने बेटे को वही खिलाएगी जो सबसे अच्छा होगा, और उसके साथ इन्होंने dalda का प्रचार साथ में करना चालू किया। तो मतलब यहाँ पे India की जो फीमेल थी उनके माइंड में इंजेक्ट किया गया कि आप अगर dalda यूज करती हैं तो आपके लिए, बच्चे के लिए वो बहुत ही बेनिफिट उसको होगा। तो दोस्तों ये ट्रिक्स बहुत ज्यादा काम आई और dalda का India में डिमांड बढ़ती गई, सालों साल dalda की डिमांड बहुत तेज होती गई। दोस्तों इस बीच में कई बड़े प्लेयर्स, छोटे प्लेयर्स मार्केट में आए, लेकिन dalda के सामने कोई टिक नहीं पाया और 1990 तक dalda एकदम अनइंटरप्टेड India का सबसे बड़ा vanaspati ghee बनाने वाला ब्रांड बना रहा। तो दोस्तों आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताइए कि क्या आपने कभी dalda यूज किया है? आपके अभी घर में dalda या तो आपके जनरेशन में या पिछले जनरेशन में जरूर यूज हुआ होगा। तो आप कमेंट ऑप्शन में अपना एक्सपीरियंस लिख के बताइए। और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन भी प्रेस करिएगा।